अगर आपको भी पिज़्ज़ा, बर्गर और बाहर का ये अगरम बगरम वाला खाना पसंद है तो आज की रेसिपी आप ज़रूर देखना, क्योंकि रोज़ बाहर का खाना खाने से हमारा वेट गेन होता है और बॉडी से रिलेटेड भी बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं। देखो, मोटा होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बहुत लोग अच्छे लगते हैं, खाते पीते घर के लगते हैं, लेकिन उसके साथ ना हेल्दी भी होना चाहिए। और बहुत लोगों को बाहर का खाने से हेल्थ इशू होता है, तो खाओ बाहर का मज़े में, लेकिन हेल्थ का भी थोड़ा सा ध्यान देना ज़रूरी है। और जो जिम शिम जाते हैं ना, जो बॉडी बिल्डर टाइप है, वो तो ये सब खाते होंगे, लेकिन आज जो मैं बताने वाली हूँ वो वीडियो आप लोगों के लिए भी है, दोनों मेल और फीमेल। तो चलिए हेल्दी डाइट सैलेड बनाते हैं। तो सैलेड बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है गाजर, प्याज, broccoli, Mushroom, कुकुम्बर कक यानी कि ककड़ी, टमाटर, शिमला मिर्च, ग्रीन कैप्सिकम, yellow कैप्सिकम और red वाला कैप्सिकम, Green chilli, Lemon, नींबू और Corn लिया है, मकई का दाना। अब इन सबको ना पानी में अच्छे से साफ़ कर लेना है, धो लेना है। तो इसे खाने से ना आपको भरपूर आयरन, विटामिन और प्रोटीन मिलेगा। हाँ, हो सकता है आपको इसका टेस्ट पसंद ना आए, लेकिन मोस्टली आप नोटिस करना कि जो हमें टेस्ट में अच्छा लगता है ना, वो हमारे हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है, और जो हेल्थ में अच्छा होता है वो हमारे टेस्ट के लिए अच्छा नहीं होता। अगर आप सैलेड बनाते हो घर पे डाइट के लिए तो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हो उसे, मतलब उसकी रेसिपी। अच्छा, आप लोगों से ना मुझे एक रिक्वेस्ट करना था कि जैसे आप मेरे शॉर्ट्स वीडियो को रिस्पॉन्स दे रहे हो, मतलब उस पर इतना अच्छा व्यूज़ जा रहा है, तो वैसे ही आप मेरे लॉन्ग वीडियोस को भी देखें। और शॉर्ट वीडियो में इतना सारा प्यार देने के लिए आपको बहुत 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 thank you. तो ये देखो, अब यहाँ पर हमने सारी सब्जी को काट लिया है और अब हमें लेना है फ्राई पैन। अब डालेंगे एक चम्मच olive oil. आप मस्टर्ड ऑयल भी ले सकते हो या फिर बटर भी ले सकते हो। तेल को थोड़ा सा गर्म होने देना है, फिर इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च कटी हुई, और अब जो जो सब्जियों को काटा है हम वो एक एक करके इसमें ऐड कर देंगे। तो प्याज यहाँ पर डालेंगे, फिर red शिमला मिर्च, yellow शिमला मिर्च, ग्रीन वाली शिमला मिर्च, broccoli, कुकुम्बर, गाजर, Mushroom, टमाटर और फिर Corn. और अब यहाँ पर नमक मैंने डाला है, तो नमक हम टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे। अब मीडियम फ्लेम पर इसे चार से पाँच मिनट फ्राई करेंगे। तो वेजिटेबल को हमें ना 80% कुक करना है, इसे पूरा पकाना नहीं है। इसे बनाते समय ना इसकी फ्रेगरेंस बहुत अच्छी आती है, तो खाने का मैं गारंटी नहीं दे सकती, आई I mean mean, वैसे ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में, लेकिन बहुत लोगों को ये अच्छा नहीं लगता होगा, उनके लिए मैंने ये बोला। तो ये बहुत ज़्यादा हेल्दी है, विटामिन से भरपूर है, तो खाना तो बनता है इसे, तो ज़रूर बनाना और खाना भी। तो जो सब्जियां है वो 80% पक गई है। अब हम इसमें ऐड करेंगे ब्लैक पेपर पाउडर, काली मिर्च पाउडर, मिक्स कर लेंगे और बस इसे एक दो मिनट और पकाएंगे हम।
तो बस लीजिए, हेल्दी डाइट वाली सैलेड तैयार है। अब इसे सर्व कर लेंगे। इसे ना आप नींबू के साथ गर्मा गर्म सर्व करके खाना तो बहुत टेस्टी लगता है खाने में, चटपटा भी लगेगा आपको। या फिर आप इसे ऊपर से ना थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल सकते हो। तो रेसिपी ट्राई करो, शेयर करो, वीडियो को लाइक करो और हाँ, मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैनल सब्सक्राइब करके ही जाना और मंदिर का घंटी भी बजाना, तभी तो आपके गेट तक नोटिफिकेशन आएगा। चलो फिर मिलते हैं, तब तक अपना ध्यान रखो, खुश रहो, खुशियाँ बांटिए। धन्यवाद।